नमस्तार तो पंजाब ने अपना फाइनली नेक्स्ट प्रॉसेस अनॉंस कर दिया है पंजाब ने बहुत पहले रेजिस्टेशन करा है था उसके बाद मैं हमेशा कहते था आपको कि जब तक कोई भी बड़ा स्टेट नहीं करेगा और क्योंकि एमसेसी की डेट्स आ गई है और उससे जाता जो हमने कल परसो वीडियो पे मैंने शेर किया था कि हाओ दे विल डू इट तो एमसेसी के करद मोल्टिकेशन पे दुबारा जाएंगे तो फिर तो हमें लगेगा कि लेकिन हमने जो परसो वीडियो बनाया था आपसे मैंने शेर किया था कि ऐसा जिए कि सब कुछ 27 तरिक्या वाश्रू होगा अलॉट्मेंट और में भी रिपोर्टिंग वह हम कर सकते हैं सो एमसेसी ने तो कहा था कि भई अब सारे काम आप 27 के बाद करना लेकिन लाज जोएनिंग साथ हरवरी राइट तो इसी को आप देखोगे समझदारी से तो पंजाब ने क्या करा है कि चॉइस सिलिंग कल से लेके 24 तक हो चलेगी सीट अलॉट्मेंट 39 तक चलेगी और फिर रिपोर्टिंग टाइम आपको दे दिया साथ हरव जो काम है यह वाला काम जो है जो की काफी समय लेता है बाद में वह हम पहले कर सकते हैं तो सिंपल है आप सबने अपना देशेशन करी रखा है आप फिर से अपनी BFUHS की विबसाइट में जाएंगे जो पंजाब की विबसाइट है आपका user ID पासवर्ट आपके पास है ही औ और यहां पर जाके आप चॉइस लिंग करेंगे पंजाब में टोटल पहले तीन थे अब आपको जानते चौथा मेटिकर कॉलिज इस साल से आ गया है तो टोटल आपको चार सरकारी कॉलिज मिलेंगे और फिर प्राइवट की बात करेंगे तो वह भी चार हैं प्लस EMC में करनी होती है अकसर सब लोग पहले गवर्मेंटी डालते हैं फिर प्राइवेट डालते हैं और अपने तरफ से पूरा अनलिक्स करके डालिए कि किस कॉलिज में आपको जाना है और जो लोग पंजाब डोमिस हैल के नहीं थे उनको CMZ उध्याना की आप्शन नजर आएग कि राइट जब अपना ओपन करेंगे सो बेस्ट विशिस बेस्ट ओफ लड़ यह है आपके लिए पंजाब का नेक्स टैप आपकल से शुरू कर सकते हैं और इंशोर कीजिए कोई गलती ना हो कोई परिशानी ना हो धन्यवाद बाबाए